नमस्कार, वेब दुनिया समाचार में आपका स्वागत है। पेश हैं आज की प्रमुख खबरें। सोशल मीडिया संदेशों को सुरक्षित रखने की अनिवार्यता का प्रस्ताव वापस। प्रस्तावित इनक्रिप्शन नीति से निजता पर हमले की आशंका को लेकर उपजे विवाद को देखते हुए सरकार ने मंगलवार को इस नीति के मसौदे को वापस ले लिया। इसमें सोशल मीडिया समेत सभी तरह के संदेशों को नब्बे दिन तक सुरक्षित रखने को अनिवार्य किया गया था। दूरसंचार मंत्री Ravishankar Prasad ने कहा कि मैं व्यक्तिगत तौर पर यह महसूस करता हूं कि मसौदे में व्यक्त कुछ विचारों से बेवजह संदेह पैदा हो रहा है, इसलिए मैंने इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी विभाग को मसौदा वापस लेने और इस पर उचित तरीके से विचार कर फिर से इसे सार्वजनिक करने को कहा है। एक ही होटल में रुकेंगे नरेंद्र मोदी और नवाज शरीफ। संयुक्त राष्ट्र महासभा के वार्षिक सम्मेलन के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनके पाकिस्तानी समकक्ष नवाज शरीफ इस हफ्ते एक ही होटल में ठहरेंगे। इससे अटकलों का बाजार गर्म हो गया है कि जब दोनों इस शहर में आएंगे तो क्या उनके बीच मुलाकात होगी। सूत्रों ने बताया कि मोदी बुधवार शाम यहां पहुंच रहे हैं। वे वालफोर्ड एस्टोरिया होटल में ठहरेंगे। शरीफ पच्चीस सितंबर की शाम यहां पहुंचेंगे और वे भी इसी होटल में ठहरेंगे। फिलहाल दोनों नेताओं के बीच किसी द्विपक्षीय मुलाकात की कोई आधिकारिक घोषणा नहीं है। आप नेता सोमनाथ भारती को हाईकोर्ट से झटका। दिल्ली उच्च न्यायालय ने दिल्ली के पूर्व कानून मंत्री सोमनाथ भारती की घरेलू हिंसा मामले में अग्रिम जमानत की याचिका मंगलवार को रद्द कर दी। भारती की पत्नी लिपिका मित्रा ने उन पर घरेलू हिंसा के संगीन आरोप लगाए हैं। पुलिस ने भारती पर तीन सौ साठ और चार सौ बीस समेत भारतीय दंड संहिता की कई धाराओं में मामला दर्ज किया है। गुड़गांव में मना कार मुक्त दिवस। सड़कों पर यातायात की समस्या को देखते हुए गुड़गांव में मंगलवार को कार मुक्त दिवस मनाया गया और लोगों को परिवहन के सार्वजनिक संसाधनों का इस्तेमाल करने के लिए प्रोत्साहित किया गया। अभियान को सफल बनाने के लिए गुड़गांव पुलिस ने यहां व्यापक इंतजाम किए थे। शहर में चुनिंदा स्थानों पर यात्रियों की सहायता के लिए दो सौ से अधिक बसों को तैनात किया गया था। पुलिस आयुक्त नवदीप सिंह विर्क ने बताया कि कार मुक्त दिवस कोई नई पहल नहीं है। दुनिया भर में इसकी शुरुआत बाईस साल पहले की गई थी। इस दौरान विर्क स्वयं साइकिल पर नजर आए। यमन में सऊदी गठबंधन सेना के हमले में पचास की मौत। सऊदी समर्थित गठबंधन सेना के लड़ाकू विमानों ने यमन की राजधानी सना में गोलीबारी की है, जिसमें पचास लोगों की मौत हो गई। चिकित्सा सूत्रों और अधिकारियों ने बताया कि इस हमले में पहला निशाना सना के उत्तर पश्चिम में स्थित हज्जाह प्रांत में हाउथी विद्रोहियों के नियंत्रण वाले पुलिस मुख्यालय को बनाया गया। दूसरी मिसाइल से एक परिसर को निशाना बनाया गया, जहां विस्फोट से तीस लोगों की मौत हो गई।
ये थे अब तक के मुख्य समाचार। और ज़्यादा जानकारी के लिए लॉगिन कीजिए हमारी website W W W dot Webdunia dot com. नमस्कार।